स्क्रीन पे जो देख रहे हैं, सोलर प्लांट लगाने के नाम पर अंठानवे लाख रुपए का धोखाधड़ी, अपराध दर्ज। क्या है ये पूरा मामला और किस तरह से धोखाधड़ी किया जा रहा है लोगों के साथ? नमस्कार, मैं हूं Purushotam Pandey, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में एक ऐसे धोखाधड़ी के बारे में पूरी डिटेल में बताऊंगा जिससे आप बचना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, जिससे बचना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो को पहले से ही लाइक और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह का धोखाधड़ी बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो चलिए आरंभ करते हैं और डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं। और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, सोलर प्लांट लगाने के नाम पर अंठानवे लाख रुपए का धोखाधड़ी, अपराध दर्ज। अब ये हुआ कहाँ है तो ये देख रहे हैं आप स्क्रीन पे, भिलाई नगर में हुआ है। स्मृति नगर चौकी में ठगी के तीन अलग अलग मामले दर्ज हुए हैं। पहला मामला सोलर प्लांट लगाने के नाम पर करीब अंठानवे लाख रुपए की ठगी का है। दूसरा मामला जमीन दिलाने के नाम पर धोखाधड़ी और तीसरे में बंधक शुदा मकान को बिक्री करना और बैंक में रकम न पटाने पर तेईस लाख रुपए का ठगी का है। अब स्मृति नगर चौकी प्रभारी प्रमोद श्रीवास्तव ने बताया कि प्रार्थी जसविंदर सिंह निवासी स्मृति नगर ने रिपोर्ट दर्ज कराया है कि मुंबई निवासी संजीव नामक युवक ने सोलर प्लांट लगाने के नाम लगाने के लिए उससे संपर्क किया। एवज में संजीव ने अपने ने उससे अंठानवे लाख रुपए ले लिए। तो देखिए ये पूरा मसला एक्चुअल में है क्या और सरल भाषाओं में किस तरह से आप समझ सकते हैं। तो देखिए ये जो धोखाधड़ी का मामला है ना, ये बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन अभी के समय में जन अलार्मिंग सिचुएशन है हम सब के लिए। अब अलार्मिंग इसलिए है कि देखिए सोलर प्लांट लगाने के नाम पे काफ़ी सारा फेक चीज़ें चल रहा है। जैसे कि सोलर पंप के मामले में हमने बहुत सारा न्यूज़ देखा है, हम मैंने भी पर्सनली बहुत सारा कंटेंट क्रिएट किया है कि किस तरह से कुसुम योजना में फ्रॉड चल रहा है और उसमें देखेंगे तो फर्जी वेबसाइट बनाकर और आ, लोगों से ठगी करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कुछ अलग मसला है। यहाँ पे क्या कर किया जा रहा है कि सपोज किसी का बंजर ज़मीन है या कोई ऐसा किसान है जिसके पास बहुत सारा ज़मीन है और वो चाहते हैं कि वहाँ पे सोलर प्लांट लगाकर आ, उस बिजली को बेचें और सरकार से पैसा मिले। तो ये चाहते तो ठीक है, लेकिन इसी चाहने में ना ये फ्रॉड छुपा हुआ है, ये फ्रॉड उसी से छुपा हुआ है। अब सपोज इतना बड़ा लैंड है, उस पर कस्टमर ये बोलता है या जिसको लगाना होता है कि कोई इन्वेस्टर आएगा वहाँ पे पैसे लगाएगा और ये पूरा प्रोसीजर समझाया जाता है जिसका लैंड हो, है जिसका लैंड होता है। और इसी क्रम में जो बिचौलिया है, जो मतलब फ्रॉडस्टर बोल सकते हैं, वो उस सोलर प्लांट लगवाने का सपना दिखाकर उस किसान से पैसे की ठगी कर रहा है। और ये पूरा मामला इसी तरीके का है। अब ये जो देख रहे हैं कि बड़े-बड़े प्लांट लग रहे हैं, जो बड़े मेगावाट्स में प्लांट लग रहे हैं, उसका नाम दिखा दिखा कर, उसको दिखा कर बेचा जा रहा है और उसको दिखाकर ही ये ठगा भी जा रहा है। तो आपको सबसे पहले ये ध्यान रखना होगा कि आप जब भी आपके ज़मीन पे सोलर प्लांट लगवाने की बात करें तो एक ऑथेंटिक आदमी से बात कीजिए, यानी कंपनी के किसी भी जो एक बोलते हैं ना कि ऑथराइज्ड पर्सन, या इस तरह का उसका पूरा डिटेल आप वेरीफाई करें कि क्या वो इस तरह का प्रोजेक्ट लगा पाता है या लगा पाएगा। ये चीज़ें जानने के बाद ही सारे डिटेल्स आप सबमिट करें, या इवन कि आप डिटेल्स में भी लिख दें वहाँ पे कि ये जो ज़मीन का कागज़ है, ये जो पूरा डिटेल दिया गया है सिर्फ और सिर्फ सोलर प्लांट के लिए दिया गया है। तो क्या होगा ना, उसका मिसयूज़ नहीं होगा, और उसका जब मिसयूज़ नहीं होगा तो आपके पा-, आपके साथ भी फ्रॉड नहीं होगा। अब देखिए, ये जो पूरा मसला है, इससे बचने का बस एक ही तरीका है, अवेयरनेस, अवेयरनेस, अवेयरनेस। जी हाँ, जानकारी ही बचाएगा आपको। और जानकारी ये बोलता है कि यदि ओपेक्स मॉडल पे भी, यानी ओपेक्स मॉडल यदि ज़मीन आपका है और कोई और आके सोलर प्लांट लगा रहा है, तो ये पूरा प्रोसीजर जो है एक अलग फॉर्म के नाम से बन जाती है। जी हाँ, ये पूरा प्रोसीजर ऐसे बनता है कि जो जिसका ज़मीन है उसको भी पार्टनर बना लिया जाता है, और या इवन कि वो पार्टनर नहीं बनना चाहता है तो वो ज़मीन उसको बेच सकता है। तो इस तरीके से वहाँ पे बड़े से बड़ा प्लांट लगता है। इवन कि आपने देखा होगा कि बीकानेर में चार चार सौ मेगावाट का प्लांट लगा है। तो ये सब एक अलग तरह का एक्विजिशन होता है, लैंड एक्विजिशन होता है, उसके बाद इन्वेस्टर आती है वहाँ पे और तब जाके ये सोलर प्लांट लगता है। तो इससे आपको बचने का सिर्फ एक ही रास्ता है कि आप जिस भी बंदे से बात करें, आप जिस भी बंदे से इस तरह की बातें कर रहे हैं, उसका पूरी तरीके से जांच पड़ताल करना बहुत ज़रूरी है। नहीं तो इस तरह का मसला, इस तरह का मामला आने वाले समय में और भी बढ़ सकता है। और ये एक नया तरीका है जो सोलर सेक्टर में चल रहा है। इससे बचना है और अपने पैसे को भी बचाना है। तो चलिए, ये फ्रॉड को आप किस तरह से देखते हैं हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आने वाले समय में हर किसी को बचाने के लिए, इस फ्रॉड से बचाने के लिए इस वीडियो को बहुत सारा शेयर करें। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह का हेल्पफुल कंटेंट को देखते रहने के लिए, चैनल पे बार-बार आने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।